जहिन दोस्तों वेल्कम बैक टुड़ चैनल दरेलियातरी दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे इस मई के महिने में कुछ राज्जियों में लोगडाउन लगा है लॉकडाउन लगने के बाद बहुत से मेरे सब्सक्राइबर्स ये जानना चाहते हैं कि इस मई के महिने में कोरोना गाइडलाइन क्या है यानि के कोरोना के नियमों में क्या कोई परिवर्तन हुआ है आज के इस वीडियो में इसी के बारे में जानकारी होगी क्या नया अपडेट है, किस-किस राज्य में, क्या-क्या कोरोना गाइडलाइन है और कहां-कहां पर होम कॉरिंटीन या फिर 15 दिन का कॉरिंटीन किया जा रहा है दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को ये चीज बता देना चाहता हूँ कुछ ही राज्य हैं जहां पर RTPCR टेस्ट रिपोर्ट मांगी जा रही है वो राज्य है करनाटका, उरिसा, तमिल नाडू, पंजाब, महाराष्ट्रा, राजिस्थान, आसाम ये कुछ राज्य हैं जहां पर RTPCR टेस्ट रिपोर्ट मांगी जा रही है बाकी के राजियों में RTPCR test report जरूरी नहीं है लेकिन हर राजिय में अलग-अलग guideline है कहीं पर 7 दिन का quarantine है तो कहीं पर 14 दिन का quarantine है अगर आपको positive पाया जाता है तो मैं आपको clear कर देता हूँ है क्या ये quarantine वाला पुरा system यात्रा के दोरान अगर आपके अंदर कोई भी corona का लक्षन आता है और जब आप जिस भी राजिय में पहुंच रहे हैं वहाँ पहुंचने के बाद आपकी thermal scanning या फिर rapid testing होती है और वहाँ पर आप positive पाय जाते हैं तो आपको कम से कम 7 दिन और अधिक से अधिक 14 दिनों के लिए home quarantine में भेज दिया जाएगा जिस भी राजिय में आप गय हुए हैं और अगर आप quarantine से बशना चाहते हैं तो आपके पास RT-PCR test report होनी चाहिए बहुत से लोग कहते हैं मेरे पास अगर RT-PCR test report नहीं होगी तो क्या मैं सफर कर सकता हूँ हाँ आप journey कर सकते हैं लेकिन वहाँ जब जाएंगे अगर वहाँ पर आप positive पाय जाते हैं जिस भी राजिय में आप जा रहे हैं तो हो सकता है आपको home quarantine में भेज दिया जाएं फिलहाल जिन जिन राजियों में RT-PCR test report मांगी जा रही है वो मैंने आपको बता दिया उनहीं राजियों में 7-14 दिन का home quarantine का rule है और जिन लोगों के पास RT-PCR test report नहीं है लेकिन उन्होंने दोनों vaccine ली हुई है कोरोना की तो उन लोगों पर RT-PCR test report दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना उनको home quarantine किया जाएगा ये भी एक rule है फिलहाल इस मई के महिने में जिन जिन राजियों ने lockdown लगाया हुआ है जैसे की पंजाब, हरियाना और बिहार ने वहाँ पर अभी guidelines वही हैं जो पिछले साल थी कुछ ज़्यादा परिवर्तन नहीं हुआ है हर station पर thermal scanning और rapid testing हो रही है उमीद करता हूँ कि मेरे द्वारा बताई गई ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा इस वीडियो से सम्मंधित किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं मैं आपके सवालों का जवाब दूँगा अगर आप लोग चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा मिलता हूँ आप लोगों से किसी और नई वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ तैंक यू सो मच पर वाचिंग दरेल यातरी चैनल एंड कीप सपोर्टिंग